Good morning friends, Uttar Pathshala में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम डिस्कस करेंगे 28 मई को उत्तराखंड से रिलेटेड सभी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स के बारे में। आपको पता है रोज़ सुबह को अपना इम्पोर्टेंट सेशन होता है जिसमें हम उत्तराखंड के सारे इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स को पढ़ते हैं। तो आज हम देखेंगे वनों में आग के कारण कितना संपदा का नुकसान हुआ है, major suman nawani कौन है, जिम कॉर्बेट के प्यासे पशुओं के लिए क्या व्यवस्था की गई है, और इसके साथ ही कई महत्वपूर्ण जर्नल जर्नल नॉलेज और करंट अफेयर्स के कई सारे क्वेश्चंस का हम डिस्कशन भी करेंगे। आपको ध्यान देना है, आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप रेड बटन पे जाकर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करेंगे और सामने बने बेल आइकन को दबाएंगे और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करेंगे, जिससे कि आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, गार्गी रावत, हमने कल डिस्कशन की थी दोस्तों फॉर जंगलों की आग के बारे में, और उस forest fire में हमने आपको कई सारी इमेजेस दिखाई हुई थी। तो उन इमेजेस को लेकर के काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिक्स चल रही है, क्योंकि उनमें से कई सारी इमेजेस क्या थी, हमने आपको बताया था कि हमने वो ट्विटर से ली हुई हैं। तो वो सारी इमेजेस क्या थी, कुछ पुरानी इमेजेस या अदर सोर्सेज से ली हुई इमेजेस हैं, जिनमें से बहुत कम इमेजेस ओरिजिनल इमेजेस हैं आजकल के फायर की जो अभी लगी हुई है। तो उसमें ये कहा गया है कि जो उत्तराखंड का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वो भी ये कह रहा है कि ये जो आग लगी है ये बहुत कम, यानी कि आप कह सकते हैं काफ़ी कम एरिया में ये आग लगी हुई है और कोई बहुत ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है, बहुत कम आग लगी हुई है। तो इसी पे हम डिस्कशन करेंगे कि क्या है, कितनी ये आग लगी है। तो देखिए, ये जो इमेजेस थी, कई सारी इमेजेस इसमें से फेक हैं, ये कहा गया है। और ख़ुद सीएम त्रिवेंद्र रावत जी ने इस पर ट्वीट करके सफाई भी दी है कि ये केवल रूमर्स फैलाने के लिए ऐसा कुछ किया जा रहा है, ये पुरानी इमेजेस हैं। तो चलिए देखते हैं कि है क्या। तो देखिए, परी परवीन काशवान आईएफएस, इनकी ट्वीट है, इनकी ट्वीट है एक कि जो वनों की आग है वो इकोसिस्टम का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है, बस इसको बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो सोशल मीडिया पे ऐसी चीज़ें नहीं फैलनी चाहिए। तो देखते हैं कि हकीकत क्या है, कितनी आग लगी, क्या हुआ। तो ये है देखिए स्टैटिक्स। देखिए आग लगी है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको कल ही बता दिया था 2019 में मैंने आपको एनडीटीवी की रिपोर्ट भी दिखाई थी कि 1590 हेक्टेयर्स का एरिया जो कि आग के कारण क्या हो गया था, नुकसान हो गया था जिसको, उसके कंपैरिजन में 71.46 ही इस बार यानी कि 2020 में आग की चपेट में आया हुआ है दोस्तों। तो ये मैंने आपको कल भी बताया था कि अभी तो Uttarakhand में जो आग लगी है उसका स्तर काफ़ी कम है। गवर्नमेंट को ध्यान ये देना है कि आग इससे ज़्यादा ना बढ़े। अभी नेचुरल रूप से काफ़ी सपोर्ट Uttarakhand को मिल रहा है इस चीज़ पे। आप देख रहे हैं कि जो मौसम है वो थोड़ा सा बारिश का मौसम हो रहा है, बारिश आ रही है और उसकी वजह से क्या हो रहा है कि ये आग जो है फैल नहीं पा रही है। तो आप देखिए स्टैटिक के हिसाब से जो आईएफएस ने अभी कहा है वो बिल्कुल सही है कि जो आग है वो ज़्यादा नहीं फैली हुई है। बस गवर्नमेंट को ये ध्यान रखना है कि ये जो केस है ये राइज़ ना हो। तो अगर ये राइज़ नहीं होते हैं तो ये Uttarakhand के लिए काफ़ी बड़ी सफलता एक हम कह सकते हैं कि पिछले साल के कंपैरिजन में इस बार देखिए आप काफ़ी कम हमको नुकसान झेलना पड़ा है। तो देखिए पिछली बार जहाँ वन फाइव नाइन ज़ीरो हेक्टेयर का नुकसान हुआ था तो इस बार केवल seventy one point four six hectare का नुकसान हुआ है। कल मैंने आपको बताया था 41 के अप्रॉक्स केसेस देखने के लिए मिले हैं, आज लगभग 100 के अप्रॉक्स केसेस का लगभग लगभग डाटा है, तो ये कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है। तो दोस्तों ये तो रही कल की न्यूज़ की बात जो फॉरेस्ट से रिपोर्टेड है और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने इसके बारे में काफ़ी कहा है। वन दरोगा की पोस्ट के लिए इस तरीके के क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि फॉरेस्ट से रिलेटेड है या एग्री से रिलेटेड है, तो कृषि और वन जंगलात से रिलेटेड जो रिपोर्ट आती हैं उनको आपको ज़रूर पढ़ना है और उनके ऊपर एक एक फैक्ट और एक एक डाटा को देखना है। देखिए आप फिफ्टीन नाइन जीरो और seventy one point four six नहीं भी याद रखते हैं तो अभी आपको कंपेरेटिवली ये पता होना चाहिए कि लगभग 1500 के करीब 2019 में और 70 टू 75 के करीब 2020 में नुकसान हुआ है। अगर आप कंपेरेटिवली भी याद रखेंगे तो आपको ऑप्शन चूज़ करने में आसानी होगी आपके exams में। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देश की देखिए आपने रिसेंटली सुना होगा जो टिड्डी है, टिड्डी आपने सुना होगा, ये जो एक पूरी की पूरी ग्रुप में चलती हैं और रिसेंटली आपने देखा इन्होंने इंडिया में प्रवेश कर दिया है। तो अब इनको Uttarakhand में भी नुकसान फैलाने के लिए ज़िम्मेदार माना जा रहा है कि ये Uttarakhand में भी नुकसान फैला सकती हैं और Uttarakhand में आ सकती हैं। तो देखिए कृषि मंत्री जी की जो सलाह है उसको आपको देखना है, दवाइयों का छिड़काव करना है, डब्बे और थाली बजानी है और जो हमारे यहाँ चला आता है Uttarakhand में पहले से कीट पतंगों को भगाने के लिए धुआँ हमें लगाना है। तो देखिए हुआ क्या, आपने अफ्रीका का रीजन देखा होगा इस तरीके से जो है हॉर्न ऑफ अफ्रीका यानी कि सोमालिया वाला जो रीजन है वहाँ से ये टिड्डी एंटर करती हैं अंदर ईरान होते हुए पाकिस्तान, और पाकिस्तान से ये गुजरात के रीजन में इंडिया में आती हैं। अब देखिए गुजरात, राजस्थान इंडिया में होते हुए फिर ये इंडिया के अंदर फैलती हैं। कम से कम चार, साढ़े चार, मतलब एक बहुत बड़े ग्रुप में ये आती हैं। मतलब देखिए अभी यहाँ देखिए आप झांसी बबीना में चालीस लाख टिड्डियों को मारा गया, तो ये लगभग एक ग्रुप होगा और ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स प्रवेश करते हैं। तो ये क्या करते हैं, हरी पत्तियों को खा जाते हैं। देखिए फिर से मैं कह रहा हूँ वन दरोगा के लिए ये इस तरीके की न्यूज़ेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए टिड्डियाँ क्या करती हैं, ऐसी हरी पत्तियों को खा जाती हैं और फसल को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। और इस बार जो टिड्डियाँ आई हैं ये अब तक का सबसे बड़ा हमला टिड्डियों का माना जा रहा है। तो देखिए अभी रिसेंटली ईरान को एक फंड भी दिया गया है इनसे लड़ने के लिए। तो आपको ध्यान देना है कि ये इस Uttarakhand को भी इसके लिए अलर्ट पे रखा गया है। तो Uttarakhand से रिलेटेड न्यूज़ ये रही। अगला देखिए, यहाँ देखिए कई देशों में तबाही मचा चुका है टिड्डियों का दल। अगर आप देखें तो अप्रैल में पाकिस्तान से भारत में प्रवेश किया और तब से फसलों को चट कर रहे हैं। अब देखिए पिछले 26 सालों में भारत में सबसे बड़ा टिड्डियों का हमला इसको माना जा रहा है। तो देखिए मैंने आपको बताया था सींग से फैलकर, अफ्रीका के सींग यानी कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ने अगर अफ्रीका का मैप देखा होगा तो इस तरीके से वहाँ अफ्रीका का मैप है। तो यहाँ जो एरिया है ये सोमालिया वाला, इधर से ये टिड्डियाँ अंदर आती हैं और इंडिया में पहुँचती हैं। तो ये ईरान पाकिस्तान होते हुए भारत में प्रवेश करती हैं। तो भारत और पाकिस्तान इस पे मिल कर के कई वर्षों से इनके खिलाफ काम भी कर रहा है, काफ़ी छिड़काव भी करते हैं, पर ये एक बहुत बड़े समूह में चलती हैं। एक दिन में लगभग लगभग आप मान के चलिए कि ये डेढ़ सौ किलोमीटर का अपना ट्रैवल कर लेती हैं। तो बहुत ज़्यादा ये फसलों को नुकसान पहुंचाती हैं, बहुत बड़े बड़े ग्रुप में ये होती हैं। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। देखिए आई एम ए आपने नाम सुना होगा, इंडियन मिलिट्री एकेडमी, जो कि है देहरादून में, और इसी के साथ है forest research institute F R I. यहीं के जो स्कॉलर्स थे, यहीं जो स्कॉलर थे वो सबसे पहले कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए गए थे और काफ़ी फेमस है Uttarakhand में, काफ़ी फिल्म की यहाँ शूटिंग होती रही है एफ आर आई में। और उसी के बगल में I M A Indian military academy जो फेमस है, ये क्या करता है, ये ऑफिसर्स को ट्रेनिंग देता है, इंडियन आर्मी के ऑफिसर्स को ट्रेनिंग देता है, लेफ्टिनेंट की पोस्ट पे जो पास आउट होते हैं। और केवल उत्तर इंडिया ही नहीं, ये काफ़ी हमारे पड़ोसी देशों के सैनिकों को भी क्या करता है, ऑफिसर्स को ट्रेनिंग देता है। तो इस बार क्या होगा, जो यहाँ की पीओपी है, पासिंग आउट परेड, जो काफ़ी फेमस है दोस्तों, तो ये जो पीओपी है इस बार इसमें जो ऑफिसर्स हैं उनके पेरेंट्स, उनके फैमिली वाले, उनके रिलेटिव्स को प्रेजेंट होने की परमिशन नहीं मिलेगी। अभी तक क्या होता था, पासिंग आउट परेड में पेरेंट्स आते थे, रिलेटिव्स आते थे, जो ऑफिसर्स होते थे, इस बार वो नहीं होंगे। और इस बार काफ़ी सामान्य तरीके से यहाँ की पासिंग आउट परेड होगी ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। तो अब आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, आई एम ए। तो देखिए आई एम ए का पहले जो नाम था आर्म्ड फोर्सेस एकेडमी था। अभी देखिए एन डी ए खड़गवासला पुणे में ये एकेडमी है, नेशनल डिफेंस एकेडमी। और आई एम ए आपको याद रखना है, आई एम ए कहाँ है, देहरादून में है। आपको पता होना चाहिए, सी डी एस वाले हैं चाहे एन डी ए वाले हैं, ऐसे जो आर्मी की ब्रांच है उनकी ट्रेनिंग यहाँ होती है और एज ए लेफ्टिनेंट यहाँ से पास आउट होते हैं। देखिए मोटो है वीरता और विवेक। तो देखिए इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, 1932 में, वो 1 अक्टूबर 1932 को हुआ था। अभी फ़िलहाल में 1650 आप देख सकते हैं यहाँ स्टूडेंट्स की कैपेसिटी है और इसकी लोकेशन देहरादून Uttarakhand में है। देहरादून अगर आप जाते हैं तो काफ़ी फेमस जगह है ये वहाँ। अब देखिए ये जो है आई एम ए, ये क्या हुआ था, फील्ड मार्शल फिलिप चैटवुड, इनकी चेयरमैनशिप में एक कमेटी बनी थी। उस कमेटी ने रिकमेंड किया था कि एक आई एम ए करके एक एकेडमी होनी चाहिए और 1932 में फिर इसे स्टेब्लिश किया गया था और तब कितने 40 मेल कैडेट्स के साथ ये स्टेब्लिश हुई थी। तो आपको याद रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन बन जाता है Uttarakhand से, एफ आर आई और I am ए का, ये कहाँ है, कब स्टेब्लिशमेंट हुई थी। हाँ तो आप लोग अब मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे F R I forest research institute ये कब स्टेब्लिश हुआ था। फिलहाल I am ए की बात मैंने आपको बता दी है। चलिए देखते हैं, ऑल वेदर प्रोजेक्ट के तहत चंबा में निर्माणाधीन टनल को मंगलवार को सफलतापूर्वक खोल दिया गया है। तो देखिए यूनियन जो हमारे केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी जी, इन्होंने चंबा टनल को खोल दिया है और चंबा टनल का इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से उद्घाटन किया था। अब ये जो चंबा टनल है ये क्या है, एक सुरंग है और इस टनल के ऊपर पूरा का पूरा चंबा जो एरिया पड़ता है वो है। और ये ऑल वेदर प्रोडक्ट प्रोजेक्ट के अंदर क्या थी, ये टनल बनाई गई थी। अब जो ऑल वेदर प्रोजेक्ट में ये टनल बनाई गई थी, इससे पहले क्या था, लोग चंबा के होते हुए चारधाम यात्रा के लिए आगे जाते थे। अब जो चंबा का एरिया है इसमें जाम की काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम होती थी। तो अब जो ये टनल खोली गई है इसके बाद ये जाम की प्रॉब्लम कम हो जाएगी या लगभग लगभग ख़त्म हो जाएगी कहा गया है। तो देखिए इस टनल को किसने बनाया है, तो आपको पता होना चाहिए बी आर ओ ने बनाया है। बी आर ओ क्या, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। और रिसेंटली इसने एक बड़ी इंपॉर्टेंट रोड का निर्माण किया है। आप मुझे कमेंट में बताएंगे वो कौन सी रोड है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसके बाद काफ़ी बवाल भी आपको देखने के लिए मिला है। तो फिलहाल चंबा टनल का उद्घाटन या चंबा टनल को खोल दिया गया है। तो किसके द्वारा खोला गया है, नितिन गडकरी जी द्वारा खोला गया है। चलिए अगला देखिए, जिम कॉर्बेट जो कॉर्बेट टाइगर रिजर्व है वहाँ के जानवरों के लिए। वैसे यहाँ आपको पता होना चाहिए राम गंगा एक रिवर है जो वो यहाँ पानी सप्लाई करती है। रामगंगा से यहाँ पानी सप्लाई होता है। अब देखिए आपको रामगंगा के बारे में भी चीज़ें पता होनी चाहिए। रामगंगा उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है और फिर गंगा नदी में मिल जाती है। तो जब ये उत्तर प्रदेश में प्रवेश करने के बाद गंगा में मिलती है तो रामगंगा गंगा की एक सहायक नदी है। और उत्तराखंड के कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में जो पानी का सोर्स है सबसे बड़ा वो है रामगंगा नदी। अब जो रामगंगा नदी है इसके अलावा भी वहाँ पानी की ज़रूरत होती है। तो यहाँ लगभग 400 वाटर होल हैं, 200 इसमें से पक्के और 200 कच्चे वाटर होल हैं जिनमें पानी का सप्लाई किया जाता है। जो कच्चे वाटर होल हैं उनमें बारिश का पानी या अदर सोर्सेज से पानी होता है। जो 200 पक्के वाटर होल हैं उसमें टैंक के थ्रू भी पानी डलवाया जाता है और इससे क्या होता है, यहाँ के जो जानवर हैं उनको पानी की पूरी सप्लाई मिलते रहती है। तो ये जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। अब ये क्वेश्चन सारे के सारे exams के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे आप ukssc लेते हैं चाहे आप फॉरेस्ट का कोई क्वेश्चन लेते हैं। अब देखिए अगर मैं बात करूँ जिम कॉर्बेट से और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की, तो आपको पता होना चाहिए ये इंडिया का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। तो टाइगर रिजर्व जो प्रोजेक्ट थे उसके अंदर, सेव टाइगर के अंदर इसको बनाया गया था, इसको रखा गया था। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इसकी स्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, तो हमने कई बार इसके बारे में study किया हुआ है। इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई थी 1936 में, 1936 में। और इससे जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि इसका पुराना नाम क्या था। तो आपको याद रखना है इसका पुराना नाम था हेली नेशनल पार्क। जी हाँ, हेली नेशनल पार्क। तो ये इससे सारे महत्वपूर्ण current affairs के क्वेश्चन और साथ में जीएस के क्वेश्चन भी आपके बन जाते हैं। फिर देखिए अगला देखिए, एक ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ में कह सकता हूँ आपको कि उत्तराखंड की एक टिहरी के पोखर गांव की एक मेजर है, देखिए नाम major suman nawani. तो ये भारत की, जी हाँ, ये टिहरी के पोखर गांव की हैं और ये भारत की पहली महिला हैं जिन्हें संयुक्त राष्ट्र में यानी कि यूनाइटेड नेशंस में gender advocate of the year 2019 का पुरस्कार मिला है। जी हाँ, gender advocate of the year 2019 का पुरस्कार जिन्हें मिला है, ये भारत की पहली महिला है major suman nawani, और ये हैं टिहरी के पोखर गांव की रहने वाली। तो आपको या, नाम याद रखना है और इनको ऑनलाइन ये पुरस्कार दिया जाएगा। तो ये पुरस्कार कौन देगा? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में जो हेड हैं अभी, जो चेयरमैन है वहाँ के, एंटोनियो गुटेरस, यानी कि हम कह सकते हैं जो महासचिव हैं यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के एंटोनियो गुटेरस, वो ऑनलाइन ये पुरस्कार gender advocate of the year 2019 का पुरस्कार देंगे major suman nawani को। तो ये जो है ये पहली हैं इंडिया की जिन्हें ये पुरस्कार मिल रहा है। तो अब आपको, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव exams की तैयारी कर रहे हैं, ये आपको पता होगा यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, इसकी स्टेब्लिशमेंट कब हुई थी। तो देखिए स्टेब्लिशमेंट आप मुझे बताएंगे, मैं आपको बता देता हूँ कि इंडिया जो था, तो जिस टाइम पे यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन बना था, इंडिया इसका एक मेंबर था, यानी कि इसके फाउंडिंग मेंबर्स में से एक है इंडिया। तो अब आपको बताना है कि इसकी स्टेब्लिशमेंट कहाँ हुई थी, कब हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। तो ये थे आज के सारे महत्वपूर्ण current affairs जिसके बारे में हमने डिस्कशन किया, और आपको बाकी सारे क्वेश्चंस भी मैंने आपको बताए जो इन सभी चीज़ों से बनते हैं। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके जितने भी कॉन्टैक्ट हैं, जितने भी study ग्रुप्स में आप हैं, उनमें शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जितने भी लोग आप देखते हैं कि न्यूज़ पढ़ते हैं, न्यूज़ देखते हैं, उन्हें ये ज़रूर चैनल सब्सक्राइब करने के लिए कहिएगा, क्योंकि न्यूज़ पढ़ना केवल एक मकसद नहीं होना चाहिए, उसकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। तो thank you, till next video.